Hello guys, this is me Ziaul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. Congratulation all, क्योंकि आपके आज exam जो painting का फाइनली हो गया है, तो बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी आप लोगों को, अब आपका exam हो गया है और ईजिली हो गया होगा। एंड जिसके पास भी यहाँ पर सेट फोर एंड प्रश्न पत्र या फिर क्वेश्चन पेपर कोड 71 था, वो आप यहाँ पर अपने आंसर्स देख सकते हैं कि उनके आंसर्स ठीक हैं कि नहीं। आज हम इसका पूरा रिव्यू कर रहे हैं। सेक्शन ए में एमसीक्यूज़ में कौन-कौन से इनके आंसर्स ठीक हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन में देखते हैं, उसका ए है Udaipur, Deogarh and Nathdwara were the main centre of which painting school. तो यहाँ पर उदयपुर जो है मेवाड़ का एरिया था एंड नाथ द्वार भी ये इसका सब सेंटर था। तो इसका जो आंसर होने वाला है वो मेवाड़ ही इसका राइट आंसर होगा। And which painting school become famous for its life size portrait made in realistic style, तो वो है जयपुर स्कूल, ये एनसीईआरटी में दे रखा है। And C Guler is a sub school of which school of miniature painting, तो इसका ईजिली आपको आराम से हो गया होगा Pahari school. And question number D आता है अब, whose period was known as the golden age of Kangra school of miniature painting. Raja Sansar Chand, Raja Ghamand Chand, Raja Suraj Chand, Raja Tek Chand. तो ये है इसका राजा संसार चंद। इसका तो हमने पीक पीरियड में भी लिख रखा था अपने नोट्स में। And which book is noted as the first illustrated manuscript of Mughal painting. तो फर्स्ट इलस्ट्रेटेड बुक जो मुगल painting की है, जब हम स्टार्टिंग में देखते हैं हुमायूं के टाइम पे दो आर्टिस्ट आते हैं तो वो शुरू करते हैं यहाँ पर हमज़ा नामा। हमज़ा नामा, क्योंकि रज़मनामा तो ये अकबर के टाइम पे हुआ है और रामायणा इनके जो आईने अकबरी ये सब अकबर के टाइम पे हुए हैं और ये सबसे पहले शुरू हुआ था हुमायूं के टाइम पे और अकबर के टाइम पे एंड हुआ है। और यही जिसमें कि इलस्ट्रेटेड मैन्युस्क्रिप्ट्स भी हैं वो हमज़ा नामा ही इसमें सही आंसर होने वाला है। तो इसका राइट आंसर होगा Hamza Nama. And question number F आता है फिर, which Mughal ruler prepare the illustrated manuscripts of Ramayana and Mahabharata. तो रामायणा एंड महाभारता के uh, किस रूलर के टाइम पे इनके इलस्ट्रेशन हुआ है मैन्युस्क्रिप्ट्स का, तो वो अकबर के टाइम पे हुआ है। एंड then जी आता है, which was one of the main centre of Deccani art style. यहाँ पर अहमदनगर इसका जो है आंसर होने वाला है। The pattern of Hyderabad school was, तो हैदराबाद में जो है निज़ाम शाही रूल चलता था, कहते हैं ना हैदराबाद के निज़ाम, निज़ाम ऑफ हैदराबाद, तो निज़ाम शाही डायनेस्टी हो गया ये हैदराबाद। अब आते हैं आपके एमसीक्यूज़, ये सारे हो गए। अब आते हैं सेक्शन बी, इसमें आपको पहचानना है कौन सी painting क्या है। इसमें पाँच दे रखी हैं और आपको टू टू मार्क्स किए हैं। तो आप यहाँ देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू का ए देखते हैं। यहाँ पर सब में ऑप्शन दे रखा है, इन दोनों में से एक करना था, हर जगह पे दो में से एक ही करना है। तो यहाँ पर जैसे फर्स्ट दे रखा है, this painting has been displayed a wonderful combination of deep contemplation, Sufism and great devotion for music. तो यहाँ पर सूफिज्म और म्यूजिक का जो जिक्र हो रहा है डेक्कन स्कूल में, तो वो है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया एंड आमिर खुसरो। इसकी जो painting है वो है हज़रत निज़ामुद्दीन हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया, तो इसके बारे में आपने लिखा होगा। एंड इसमें से अगर ये नहीं करा है आपने तो नीचे और में इन दोनों में से एक करना था, तो बी वाला देखते हैं। Four women horses rider are playing polo Chaugan in the vast playground with the with the referee depicted in the middle of ground. In the foreground birds are depicting searching for food in the uh, in the pond. तो आप इस ये जो painting है ये है चांद बीबी प्लेइंग पोलो, ठीक है, चांद बीबी, चांद बीबी प्लेइंग पोलो ये painting है। तो इसमें आपने चांद बीबी प्लेइंग पोलो के बारे में लिख दिया होगा। Identify the painting and write about its title, painter, sub sub school and its medium. तो ये सारी चीज़ें लिखनी थी इसमें बस। और यहाँ पर भी आपको दे रखा हुआ हंड्रेड वर्ड्स में इसको आपने डिस्क्राइब करना था। अब क्वेश्चन नंबर थ्री का ए आता है, in this miniature painting along with the decorative pattern of nature there is a devotional depiction of the selfish love of Lord Shri Krishna and the gopis. तो ये कृष्णा विद गोपीज़ painting के बारे में बात हो रही है, कृष्णा विद गोपीज़, ठीक है, कृष्णा विद गोपीज़। तो इस painting के बारे में आपको लिखना था, identify the painting and describe its artistic features in your own words. तो यहाँ पर इसमें आर्टिस्टिक फीचर मतलब four women horses Four women horses rider are playing polo in the vast playground with the referee depicted in the middle of foreground. In the foreground, birds are depicted searching for food in the pond and uh, high hills and buildings. इसमें जो डिपिक्ट हो रखी हैं तो वो painting है आपकी चांद बीबी प्लेइंग पोलो। चांद बीबी की यहाँ पर बात हो रही है, तो चांद बीबी प्लेइंग पोलो आपने इसमें क्या लिखना है, identify the painting, write about the title लिखना है आपको। चांद बीबी हो गई, पेंटर इसके यहाँ पर अननोन है तो आपको अननोन लिखना होगा इसमें, ठीक है। एंड सब स्कूल इसका हो गया गोलकोंडा, गोलकोंडा हो गया। एंड इट्स मीडियम हो गया water colour, water colour on paper, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। और इसमें थोड़ा सा इसका डिपिक्शन आप दे देंगे, एक तो ये लिख देंगे जो भी इसमें ये दिया गया है सब्जेक्ट मैटर में हो गया, और इसका थोड़ा सा डिपिक्शन लिख देंगे कि इसमें क्या-क्या हमें और दिख रहा है। एंड uh, फिर आता है क्वेश्चन नंबर थ्री का A, and in this miniature painting along with the decorative pattern of nature there is a devotional depiction of the selfless love of Lord Shri Krishna and the gopis. All the gopis are expressing their uh, reverence and love in different ways. तो यहाँ पर बात हो रही है कृष्णा विद गोपी की, तो ये painting है आपकी Krishna with Gopi, Krishna with gopis. And identify the painting and describe its artistic features in your own words. तो यहाँ पर सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन देना है इसका छोटा सा, जिसमें painting के बारे में लिखेंगे आप, उसके कॉस्ट्यूम वगैरह के बारे में और कलर्स वगैरह के बारे में यहाँ पर आप लिख देंगे। बी आता है इसमें से, दोनों में से एक करना है। In this painting Nand is seen leading the group. जो ऊपर वाली painting थी उसमें ब्लॉक कार्ड के बारे में उस painting को यहाँ पर डिस्क्राइब करना था आपको।
ये है Nand Yashoda and Krishna kinsman going to Vrindavana वाली painting है। And identify the name of the painting and describe its artistic features in your own words. तो यहाँ पर अपने वर्ड्स में आपको उसे डिस्क्राइब करना होगा। एंड क्वेश्चन नंबर फोर आता है फिर। क्वेश्चन नंबर फोर में आपका आता है four male workers are trying to remove a heavy rock with all their powers. तो ये जो और National Gallery of Modern Art के इस मेन गेट पर लगी हुई है कोर्टयार्ड में, ये हो जाएगी आपकी ट्रिम्फ ऑफ द लेबर, ठीक है, triumph of the labour, triumph of the labour painting है। Describe this art work on the basis of compositional arrangement, medium and technique. तो इसका मीडियम एंड टेक्निक लिखना है और कंपोजिशनल अरेंजमेंट लिखना है कि कैसे इसे कंपोज करा हुआ है, कहाँ कैसे कैसे रखा हुआ है ये, ठीक है, और इसमें क्या क्या चीज़ आपको दिख रही है वो सारी चीज़ें आपको इसमें लिखनी थी। अब आता है इसका बी, इन दोनों में से एक करना था आपको, हर उसमें से आपको चॉइस मिली है, आपने एक एक ही करना करा होगा। तो बी में इसमें दे रखा है aesthetically criticize any graphic print included in your course of study that depicted the spiritual harmony of tantra, yoga, sadhana, dharma, religion and feminine power. तो ये देवी के बारे में बात हो रही है यहाँ पर, आप इसमें देवी के बारे में लिख करके आए होगे, ठीक है। अब आता है question number five, From your course of study, identify and appreciate the uh, emotions which are dominant in the artwork made by the artist uh, mentioned below with the special reference to the application of color and technique. तो यहाँ पर अमृता शेरगिल की painting की बात हो रही है, तो वो है आपकी हल्दी ग्राइंडर, ठीक है, हल्दी ग्राइंडर वाली हो गई। और दूसरी नंदलाल बोस है, तो इसमें आपके जो सिलेबस में दे रखी है वो है शिव एंड सती, शिव एंड सती। तो इन दोनों में से किसी painting के बारे में आपको लिखना था। आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पर love is an integral part of life, this is the emotion that reinforce that feelings of security and concern for other in human being. In separation it becomes more strong and awakens the longing for beloved union. Appropriately uh, criticize any of the pictures given below in in which the above sentiment have been expressed. तो यहाँ पर राधिका और मेघदूत के बारे में दिखाया गया है। राधिका एम ए आर की है, ठीक है, एम ए आर चुगतई की है, एम ए आर चुगतई, ठीक है। और मेघदूत painting तो ये राम गोपाल विजयवर्गीय की है, ठीक है, राम गोपाल विजयवर्गीय। तो ये दोनों painting के बारे में आपको इसमें दिखाना था कि इसमें कैसे लव शो किया गया है। अब आता है क्वेश्चन नंबर सेवन, जो कि लॉन्ग क्वेश्चन है और इसमें 200 वर्ड्स में आपको एक्सप्रेस करना था अपना क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखते हैं, इसमें टू कोई भी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। अब देखते हैं, Rajasthani school follows the tradition of making Straight forward composition with the figure और figures highlighted against a flat background. तो फ्लैट बैकग्राउंड कौन कौन से painting में हमें दिखाया गया है राजस्थानी स्कूल में, तो उसमें एक तो फ्लैट बैकग्राउंड में हमारी मारू रागनी, मारू रागनी उसमें फ्लैट बैकग्राउंड दिखाया गया है। दूसरा हमारी जो painting है वो है चौगन प्लेयर, चौगन प्लेयर में भी ऐसा ही बैकग्राउंड है, फ्लैट बैकग्राउंड, और उसमें डिपिक्शन जो पेंटिंग्स का किया गया है, फिगर या फिगर्स का किया गया है, वो आपको उसमें लिखना था। इसमें आइडेंटिफाई करके दोनों painting के बारे में आपको लिखना था, आपको दो painting के बारे में यहाँ पर लिखना था। इनकेस आपने राधा बनी ठनी के बारे में लिखा है, राधा बनी ठनी, तो वो भी चल जाएगा क्योंकि उसमें भी फ्लैट बैकग्राउंड है और आगे जो है चटक कलर यूज़ करे गए, ब्राइट कलर यूज़ करे गए। Discuss the following points in details through critical article on the Mughal miniature school. तो यहाँ पर ओरिजिन एंड डेवलपमेंट लिखना था आपको मुगल, मुगल painting स्कूल का, मुगल painting का, एंड फिर major painters of the period of Akbar and Jahangir. तो यहाँ पर जो जैसे आपके सिलेबस में दे रखे हैं, जैसे अकबर के पीरियड की बात करें तो मिस्किन, और, और दूसरा जो अगर जहांगीर के टाइम की बात करें तो उस्ताद मंसूर, तो उन पेंटर के बारे में बस थोड़ा सा बड़ा चढ़ा के लिखना था आपको, उन्होंने क्या क्या वर्क किया है और उनके कैसे वर्क हो रखे हैं इस, इस टाइम पे और इनके पीरियड में, तो वो लिखना था। And silent feature of the Mughal school, और साइलेंस फीचर जो है मुग़ल स्कूल के वो वही जो फीचर्स और करेक्टरिस्टिक एंड फीचर्स दे रखे थे वही साइलेंट फीचर्स हैं, वही आपने यहाँ पर लिख दिए होंगे। अब सी देखते हैं, Abanindranath Tagore is known as the father of Bengal school. तो अबनींद्रनाथ टैगोर के बारे में यहाँ पर आपको दिखाना कि था कि वो फादर ऑफ बंगाल स्कूल उसे क्यों कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने ये शुरुआत करी थी स्टार्टिंग में और उन्होंने जो इंडिया की पुरानी आर्ट थी उसको रिबर्थ करने की कोशिश करी थी और जो ब्रिटिश प्रोपेगेंडा था उसके अगेंस्ट उन्होंने एक मूवमेंट चलाया था जिसका नाम बंगाल स्कूल है। तो वही आप यहाँ पर लिख सकते थे और आपने लिखा होगा। And describing the silent features of the Bengal school, name the painters who are included in your curriculum. तो और यहाँ पर सिर्फ उनके नेम लिखने थे जो भी आर्टिस्ट हैं, या फिर उनके थोड़ा बहुत painting के बारे में भी आप डिस्क्राइब कर सकते थे, या फिर उन पेंटर्स के बारे में आपने लिख दिया होगा जो भी बंगाल स्कूल के टाइम पे पेंटर्स थे। आपका जो ये आज exam था तो I hope ये बहुत सही जाएगा, आपका बहुत सही हुआ होगा। I hope आप सभी के फुल मार्क्स आएँ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.